नमस्कार दोस्तों, मैं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि Pret atmao ko kabhi bhi shanti kiyo nahi milti, खासकर वो आत्माएँ जो बेचैन रहती हैं, क्यों रहती हैं। दोस्तों, हम इसका जो पूरा आकलन है वो किसी भी आत्मा के जीवन से किया जा सकता है कि किस तरीके का जीवन उसकी सोल ने बिताया है। क्या वो जीवन ट्रॉमेटाइज था? क्या उस जीवन में संतोष नहीं था? क्या उस जीवन में अधूरी इच्छाएँ थी जो पूरी नहीं हुई? क्या उस जीवन में मारपीट थी? क्या उस जीवन में गाली गलौच थी? क्या उस जीवन में दुख ज़्यादा थे? क्या उस जीवन में बहुत कुछ खोया उस आत्मा ने? हम सबके भौतिक जीवन में बहुत सी घटनाएँ होती हैं और अक्सर हम ऐसे दुख के दौर से निकल रहे होते हैं और झेल भी रहे होते हैं कि हम अपने इस जीवन से संतुष्ट नहीं रह पाते। और चाहे मैं अपनी भी अगर बात करूँ तो मैंने बहुत कुछ खोया है अपने जीवन में और संतुष्टि नहीं रही है जीवन में। कहीं ना कहीं एक दुख बना रहा है, चाहे फैमिली मेम्बर्स के जाने का, घर के चले जाने का, हर तरीके से लोगों के तंग करने की वजह से, परेशान करने की वजह से, दुश्मनों के कारण, हर तरीके से एक बेचैनी परेशानी रही है। और बहुत लोगों के साथ, मैक्सिमम लोगों के साथ ऐसा होता है कि जीवन में दुश्मन भी होते हैं, परेशान करने वाले लोग भी होते हैं, लॉसेस भी होते हैं, मॉनेटरी लॉसेस भी होते हैं, घर बार भी बिक जाते हैं, यहाँ तक कि घर वाले भी चले जाते हैं, रिलेशनशिप्स टूट जाती हैं, किसी को संतान नहीं होती, किसी की शादी नहीं टिक पाती, किसी का तलाक हो जाता है, किसी की पत्नी की मृत्यु हो जाती है, किसी के पति की मृत्यु हो जाती है, किसी के बच्चे साथ छोड़ जाते हैं, किसी का बच्चा ही नहीं बचता। तो कहीं ना कहीं जो दुख हैं, जो परेशानियां हैं, जो लॉसेस हैं, ये हमारी आत्मा को बेचैन रखते हैं, तड़पाते रहते हैं, परेशान रहते हैं। हम प्रेजेंट में जीते हुए भी पास्ट में जीते हैं, पास्ट की चीज़ों को याद करते हैं, कुढ़ते हैं, रोते हैं, चिल्लाते हैं, दुखी होते हैं, सोचते हैं कि काश हमारा दर्द कम हो जाए, काश हमारा दुख कम हो जाए, काश कोई हमें समझने वाला हो, काश कोई हमारी बात सुने, काश हम वो वक्त वापस ला सकें, काश हमने वो गलती ना की होती, काश वो चीज़ें पहले जैसी हो जाती, काश वो हमारा बंदा होता, काश हमारे को वो दुख ना होता। तो अलग-अलग एक्स वाई जेड हमारी जो ख्वाहिशें हैं, जो अधूरी ख्वाहिशें हैं, वो हम पे हावी रहती हैं, हमारी परेशानियां हम पे हावी रहती हैं। और रोज़मर्रा के असमंजस, कमाई की चिंता, घर को चलाने की चिंताएं, खर्चे, ये सब चीज़ें भी हमारी आत्मा को बेचैन रखती हैं। और जो दुख हैं, जो परेशानियां हैं, वो तो हैं ही हैं, और साथ में जो लोग तंग करते हैं वो है ही। तो पूरा जीवन जो होता है इसके अंदर अगर हम आकलन करें तो सुख के पल बहुत कम होते हैं और दुख के पल ज़्यादा होते हैं। ट्रॉमेटाइजिंग जो है इवेंट्स ज़्यादा होते हैं। ये तो हमारी आत्मा दुख झेल झेल के इतनी इम्यून हो चुकी होती है कि हमें छोटे मोटे लॉसेस से, परेशानियों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
ऐसा नहीं है कि हम सभी ऐसे होते हैं, बहुत से ऐसे लोग भी हैं जिनका जीवन बहुत सुख में कट रहा है, उन्होंने कभी दुख के बादल नहीं देखे, पर अधिकतम लोग दुख के बादल देखते हैं, परेशानियाँ देखते हैं। तो वो ट्रॉमेटाइजिंग लाइफ जीने के कारण जब डेथ कॉज होती है, अगर वो डेथ कॉज भी उस उम्मीद को तोड़ते हुए हो कि भाई आगे चीज़ें ठीक हो जाएँगी, तो आत्मा और ज़्यादा बेचैन हो जाती है। सपोज़ हमारी इस ज़िंदगी में भी हम कितने ही परेशान हैं, पर फिर भी एक उम्मीद का एक किरण हमारे अंदर पल रही है। हम सोचते हैं कि हाँ एक दिन आएगा सब कुछ ठीक हो जाएगा, एक दिन आएगा कि हाँ ये काम बन जाएगा, एक दिन आएगा कि शादी हो जाएगी, एक दिन आएगा बच्चे हो जाएँगे, एक दिन आएगा पैसा मिल जाएगा, एक दिन आएगा घर बन जाएगा अपना, एक दिन आएगा कर्जा उतर जाएगा, तो ऐसे एक दिन आएगा बीमारी ठीक हो जाएगी, एक दिन आएगा बच्चे हमारी बात सुनने लगेंगे, एक दिन आएगा कि हमारे जीवन में भी खुशियाँ होंगी, हमारा अकेलापन दूर हो जाएगा। तो एक्स वाई जेड बहुत सी हम उम्मीदें लगा के चलते हैं फ्यूचर को लेके कि कोई ना कोई हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, बट अगर उस प्रोसेस के दौरान ही डेथ हो जाती है तो वो सारी अधूरी इच्छाएँ और जो भी सेटबैक्स हमने जहे, जो सहे थे, जो भी ट्रॉमेटिक इवेंट्स हमने सहे थे, वो हमारी आत्मा पे हावी रहते हैं। हमारी आत्मा इस बात पे यकीन नहीं कर पा रही होती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ। एक तो इतना ट्रॉमेटाइजिंग पास्ट और उसके बाद भी एक सुधार की अगर किरण सोची कि हमें उसकी जो कहते हैं ना सुधार की एक रोशनी, एक किरण हमारे भी आँगन में पड़ेगी, और वो हुआ नहीं, और वक्त के तराजू पे दुख ही दुख हमें मिला और कोई भी तरीके की हमारे को मरहम की दो बूंद भी नहीं मिली, तो कहीं ना कहीं आत्मा बहुत ज़्यादा बेचैन हो जाती है कि उसके साथ ही ऐसा क्यों हुआ। जब वो वेट कर रहे थे कि हाँ अब कुछ अच्छा होने वाला है, उससे पहले ही वो उस अच्छे को देख नहीं पाए। बहुत से ऐसे होते हैं अपने बच्चों की शादी नहीं देख पाते, बहुत से ऐसे होते हैं जो अपने घर बनता हुआ नहीं देख पाते, बहुत से ऐसे होते हैं जो आ, कोई भी जो भी उन्होंने प्लानिंग की होती है कि भाई ये होगा वो होगा, वो नहीं देख पाते और उनकी डेथ हो जाती है। तो आत्मा बहुत ज़्यादा बेचैन रहती है, अब बहुत ज़्यादा परेशान रहती है, दुखी रहती है। और एक जो टीस होती है ना, वो आत्मा को जीने नहीं देती, आत्मा को पारलौकिक दुनिया में भी बेचैन रखती है कि मैं अपने बच्चों को बड़ा होते हुए नहीं देख पाई, मैं अपने बच्चों की शादी नहीं देख पाई, या एक्स वाई जेड बहुत से जो भी उम्मीदें होती है, क्योंकि बड़ा होते देखना, शादी देखना, बच्चे होना, ये सारी चीज़ें काफ़ी हमारे लिए बड़ी हैं, अहमियत रखती हैं। तो मैक्सिमम लोगों की ये इच्छाएँ अधूरी रह जाती हैं, किसी की इच्छाएँ अपने घर की अधूरी रह जाती है। तो वो जो इच्छाएँ पूरी नहीं हो पाई, वो वो चीज़ें पूरी तो हो गई, पर आप उनको अटेंड करने के लिए फिज़िकली मौजूद नहीं हो। अगर ऐसा भी होता है तो भी आत्मा बेचैन रहती है, तड़पती रहती है, इसीलिए शांति उनको नहीं मिल पाती। आप उनके लिए कुछ भी करने का प्रयास करें, आप वो करें, पर वो एक टीस, एक खुंदक, एक अजीब सी बेचैनी होती जो बयान नहीं की जा सकती कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों हुआ। एंड पारलौकिक दुनिया भी पास्ट ऐसा है जिसमें बंदा अटका रह जाता है, तो कहीं ना कहीं एक ये कह लो कि आत्मा एक गफलत की स्थिति में होती है, कन्फ्यूज़न की स्टेट में होती है, एक अजीब सी उसकी मतलब कहते हैं दरोदशा होती है। और कभी-कभी ये सोचने पे भी दया आती है, बहुत अजीब लगता है कि भगवान ने ऐसा क्यों किया, ऐसा कठिन जीवन क्यों बनाया कि जीते जी भी जो पूरा जीवन है वो कठिन रहा, परेशानियों से घिरे रहे इंसान, और मरने के बाद भी आत्मा के लिए जो यात्रा है वो इतनी ज़्यादा कठिन है। तो कहीं ना कहीं ये सारे जो दुख के सागर हैं, जो दुख की परेशानी जिसका अंत नहीं हो रहा, तो उसी वजह से मैक्सिमम जो होती है आत्माएँ नेगेटिव बन जाती हैं, क्रूर बन जाती हैं, क्योंकि वो बर्दाश्त नहीं कर पाती अपने साथ हो रही इन चीज़ों को, इवेंट्स को। वो सोचती हैं कि उनके साथ अन्याय हुआ है, उनके साथ गलत हुआ है, लगातार उन्होंने अपने जीवन में दुख झेले और शरीर त्यागने के बाद भी उन्हें दुख ही मिला। सपोज़ किसी तांत्रिक ने पकड़ लिया, उसने गलत इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, या कहीं वैसे फंस गई, या अपने बच्चों को नहीं देख पा रही, बच्चों को प्यार नहीं कर पा रही, या घर की परेशानियाँ देख के दुखी हो रही है आत्मा कि भाई मेरे बच्चे दुखी हैं, मेरा पति दुखी है, मेरे घर के काम रुके हुए हैं, या एक्स वाई जेड कोई भी परेशानी कि वो इस प्रॉब्लम से निकल नहीं रहे हैं, या कोई गलत इंसान संपर्क में आ गया है, या गलत लोग संपर्क में आ गए तो चिंता है, या रिश्तेदार बेवकूफ़ बनाने वाले तो चिंता है। तो आत्मा के लिए तो बेचैनी का स्तर हमेशा बना रहता है, खासकर अगर कि, किसी की मदर की सोल है, या किसी के फादर की सोल है, या किसी के ब्रदर की सोल है, या सिस्टर की सोल है, या बेटे की सोल, एक्स वाई जेड जैसा संबंध होगा वैसे ही उसके अंदर वो इमोशंस होंगे, वो सारी चीज़ें भरी हुई होंगी जो जिसका एंड नहीं हुआ पर शारीरिक रूप से एंड हो गया। पर अगर हम देखें जो आत्मा है वो नहीं रह पाती। तो मैक्सिमम आत्मा इसी वजह से बहुत ही बेचैनी की अवस्था में रहती हैं, बहुत ही कह लो संतुष्टि उन्हें नहीं होती, असंतुष्ट रहती हैं। और ये ही एक ऐसा पॉइंट होता है जो डिसाइड करता है कि अब आत्मा अच्छी बनेगी आगे जाके या बुरी बनेगी, क्या वो रूप लेगी, क्योंकि परिस्थितियाँ इंसान को बदल देती हैं। जैसे जीते जी हम परिस्थितियाँ हमें बदल देती हैं, अच्छा या बुरा इंसान बना देती हैं, इसी तरीके से आत्माएँ भी परिस्थितियों का शिकार होके अपने स्वरूप को बदल लेती हैं। तो अगेन भगवान ने जो है एक भगवान का ही सहारा है, चाहे भगवान ने जैसी भी कठिन परिस्थिति हमें दी है, उन्हीं का नाम लेने से, उन्हीं की उपासना करने से हमें सब कुछ मिलेगा, शांति मिलेगी। और जो भी हमारे मृत परिजन हैं उनकी आत्मा की शांति के लिए भी हमें भगवान से यही प्रार्थना करनी चाहिए कि उनको मुक्ति मिले, उनको शांति मिले, उनके अंदर की बेचैनी ख़त्म हो, उनको तृप्ति मिले। तो वो ज़रूर आप कीजिए, क्योंकि हो सकता है आपके भी पितर, आपके भी मृत परिजन, आपका कोई भाई या बहन या माँ या पिता, कोई भी जो भी इस दुनिया में नहीं है, आपकी पत्नी या पति, वो अतृप्त हो, परेशान हो, आपकी अवस्था देख के वो बेचैन हो, दुखी हो, तो उनको संतुष्टि ज़रूर प्रदान कीजिए ताकि उनकी बेचैनी ख़त्म होगी, तभी आप जीवन में खुशियों को हासिल कर पाओगे। और उनकी तरफ भी आपका दायित्व बनता है।
कि जब उन्होंने आपका ध्यान रखा तो आप भी, चाहे वो अब इस दुनिया में नहीं है, पर पारलौकिक दुनिया में है, कि आप उनका ध्यान रखें। तो करेंगे क्या, एक तो उनके लिए धुनी जलाएँगे हमारी super gold वाली, रेगुलरली जलाएँगे और प्रार्थना करेंगे कि उनकी आत्मा को शांति मिले, शक्ति मिले। दूसरी चीज़, उनके निमित्त आप मिठाइयाँ दान करते रहेंगे, खाने पीने की चीज़ें दान करते रहेंगे, फल फ्रूट दान करते रहेंगे, रोटी सब्जी जो भी है दान करते रहेंगे, उससे उनको तृप्ति मिलती रहेगी। और हमेशा घर में खुशनुमा माहौल बना के चलिए, कभी भी उनको कोसिए मत, कभी भी उनको गाली मत दीजिए, कभी भी उनको बुरा मत बोलिए। हमेशा जो है अच्छे से घर में एक दूसरे के साथ रहिए और उनको अच्छे तौर पे याद कीजिए, उन अच्छे पलों को याद कीजिए जो आपने उनके साथ बिताए हैं। वो आप बहुत ही विकट परेशानी में हो तो उनकी तस्वीर के आगे हाथ जोड़ के प्रार्थना कीजिए कि हमें इस परेशानी से निकलने का कोई सॉल्यूशन दीजिए और धुनी जला दीजिए हमारी। आप अपने आप देखेंगे कि वो कोई ना कोई सॉल्यूशन आपको ज़रूर देंगे, तो इससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। खासकर अगर आपको एक्टिव रूप में अपने वो पितर दिखाई देते हैं, सपोज़ किसी को किसी की मदर की सोल दिखाई देती है, किसी को किसी के फादर की सोल दिखाई देती है, सपने में दिखाई देती है, तो उनके निमित्त हमारी धुनी जलाइए super gold और उनसे प्रार्थना कीजिए कि हमारी मदद कीजिए, हम इस परेशानी में और इससे निकलने का हमें सोल्यूशन दीजिए। अपने आप आप देखेंगे कि आपको कोई ना कोई ड्रीम्स के माध्यम से ही सॉल्यूशन उनके द्वारा मिलेगा। तो ज़रूर इसको करिए ताकि उनकी बेचैनी भी कम हो और कहीं ना कहीं उनको तृप्ति भी प्राप्त हो। और अगर कोई सॉल्यूशन वो दे पाते हैं या आपको फ़ायदा होता है तो उनके निमित्त ज़रूर प्रसाद मंदिर में बंटवा दीजिएगा, गुरुद्वारे में भी बंटवा सकते हैं। और कहीं ना कहीं आप देखेंगे मंदिर में या किसी भी धार्मिक स्थल पे जब आप उनके लिए प्रसाद बंटवाएंगे तो उनको और शांति मिलेगी। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई है। अगर आप मंगाना चाहते हैं super gold dhuni तो मंगा सकते हैं अपने पितरों के लिए, उनकी आत्मा की शांति के लिए, मृत परिजनों के लिए। एंड उसके अलावा अगर आपके जीवन में संकट है, दुश्मनों का भय है, कोई ना कोई लोग परेशान करते हैं, सुसाइड का मन करता है, bhoot pret बाधा है, काले जादू के शिकार हो चुके हैं, वशीकरण, उच्चाटन, मारण kriya या किसी भी तरीके की डाकनी शाकनी, ब्रह्म राक्षस, जिन चुड़ैल का आप पे प्रयोग है या कोई भी अभिचार कर्म आप पे किसी ने कर रखा है, तो आप हमारे kriya wale nariyal मंगवाइए, उनसे उतारा कीजिए अपना और नारियल हवन कुंड में जलाइए। बड़े से बड़ी आपदा आपके ऊपर से हट जाएगी, चाहे कितना ही बड़ा तांत्रिक प्रयोग क्यों ना हो। kriya wale nariyal फिलहाल आप तीस मंगाइए एक महीने के लिए। हालांकि ये नारियल कई महीने तक आपको करने पड़ेंगे, तो हो सकता है छः महीने भी करने पड़े, साल भर भी करने पड़े, पर शुरुआत में वन मंथ आप करके देखिए, आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। और उसके बाद भी उसी हिसाब से आप नारियल मंगाते रहिए, अपने उतारे करते रहिए और नारियल हवन कुंड में जलाते रहिए। बड़े से बड़ा दुश्मन, बड़े से बड़ा रोग, बड़े से बड़ा ऊपरी बाधा, बड़े से बड़ा काला जादू आपके ऊपर से हट जाएगा। हमारे kriya wale nariyal बहुत शक्तिशाली होते हैं और जब आप इसका उतारा करके जलाओगे तो आपको खुद इतना अच्छा महसूस होगा, इतना हल्का महसूस होगा कि जैसे पता नहीं कितनी बड़ी आफत आपके ऊपर से निकल गई है। तो मंगा सकते हैं। एंड अगेन घर के लिए धुनी मंगाइए, घर में जलाइए, आपको कमाल के रिजल्ट्स मिलेंगे। मेरे द्वारा भी मंत्रित कवच या locket भी धारण कर सकते हैं अपनी रक्षा के लिए।
एंड अगेन शरीर में बहुत दर्द रहता है, सुइयाँ चुभती हैं, शरीर पर भार रहता है, पैर कोई तोड़ रहा है, पूरे शरीर में कमर पे भार रहता है, कंधों पे भार रहता है, तो ये नेगेटिविटी के लक्षण हैं। तो आप हमारा तेल ज़रूर मंगाइए अभिमंत्रित, इससे मालिश कीजिए, हर तरीके से आपको आराम आता चला जाएगा, ऐसे ठीक होते चले जाएंगे जैसे कभी बीमार पड़े ही नहीं थे। तो अगेन आपको simply mobile number eight one three zero double three one double zero seven पे whatsapp मैसेज करना होगा। नंबर दोबारा बोल रहा हूँ, eight one three zero double three one double zero seven. Description में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूँ आपका दोस्त Pulkit mohan singla.